नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Bhojpuri Now में। दोस्तों wave music के यूट्यूब पेज पर आज एक फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है जिसका नाम है मर के भी टाईगर अभी जिन्दा है, जिसका आज हम इस वीडियो में दोस्तों ब्रेकडाउन करने वाले हैं इस ट्रेलर का कि आपको इस फिल्म में क्या-क्या देखने मिल सकता है। और दोस्तों यहाँ पर बड़ा सवाल ये रहेगा कि आपको क्या सचमुच इस फिल्म को देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए, और क्या-क्या खूबी है इस पिक्चर की और क्या-क्या नाकामी रही है इस पिक्चर की, वो भी हम आपको इसमें बताएंगे, जो कि हमें ट्रेलर देखने के बाद पता चला है। क्योंकि दोस्तों ट्रेलर जिस तरह का इसका बना है दोस्तों उसके बारे में और भोजपुरी इंडस्ट्री में इस तरह का ट्रेलर और इस तरह का फिल्म बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, उस पर भी बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा और दोस्तों हमारे चैनल Bhojpuri Now को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के ट्रेलर की जिसका नाम है मर के भी अभी टाईगर जिन्दा है। दोस्तों अगर आप इस ट्रेलर को देखेंगे तो अपना माथा पकड़कर आप बैठ जाएंगे, क्योंकि दोस्तों इस ट्रेलर का ना कोई सर है ना पैर है। कभी भी दोस्तों इसमें एक्शन शुरू हो जाता है और कभी भी दोस्तों कहीं से भी गाना शुरू हो जाता है। बहुत ही ज़्यादा दोस्तों कंफ्यूजिंग ट्रेलर है ये। आपको हम सच बताना चाहेंगे दोस्तों, हमने भी इस ट्रेलर को घसीट घसीट के देखा है पूरा। दोस्तों इस फिल्म के पूरे ट्रेलर को देखने के बाद हमें मालूम चल गया कि दोस्तों इस भोजपुरी पिक्चर में कोई भी ऐसी ठोस कहानी नहीं है जिसे देखकर लोगों को कुछ सीख मिले। दोस्तों बस इसमें एक्शन ही एक्शन है और वो भी एक्शन ऐसा है दोस्तों जिसे देखकर आपको हंसी आ जाएगी। अगर दोस्तों इस फिल्म के जो हीरो हैं उनकी बात करें दोस्तों तो ऐसा लगता है कि उनसे ज़बरदस्ती एक्टिंग करवाई जा रही है। ऐसा नहीं लगता दोस्तों कि उनकी जो एक्टिंग है वो नेचुरल निकल कर आ रही है। ऐसा लगता है कि दोस्तों उन्हें बहुत प्रेशराइज़ किया जा रहा है कि हाँ एक्टिंग करो एक्टिंग करो। दोस्तों उनके चेहरे पर कोई भी एक्सप्रेशंस नज़र नहीं आते। साथ ही दोस्तों ना ही उनका एक्शन अच्छा है ना ही उनका डांस अच्छा है। दोस्तों आपको साफ तौर पर बता दें कि आपको फंसाने के लिए ही इस फिल्म में इतने सारे एक्शन सीन्स दिए गए हैं, पर दोस्तों जब आपको कहानी ही नहीं मालूम चलेगी कि कहानी से आप कनेक्ट ही नहीं हो पाएंगे दोस्तों, तो आप इतने एक्शन सीन्स को देखकर क्या कर लेंगे। एक्शन सीन्स तो दोस्तों आप कहीं भी यूट्यूब पर किसी और पिक्चर में भी देख लेंगे, पर दोस्तों जो कहानी होती है जो किसी भी फिल्म से किसी को कनेक्ट करके रखती है दोस्तों, वो ही इस पूरे ट्रेलर से गायब थी। अगर दोस्तों बात करें इस फिल्म की हीरोइनों की, तो दोस्तों इस फिल्म में तीन हीरोइन हैं और उनका होना या ना होना एक बराबर ही है दोस्तों। उन्हें रखा ही इसलिए गया है ताकि लोगों का बीच में इंटरटेनमेंट होता रहे, उनके जिस्म को दिखा दिखाकर। कोई भी इसमें नारी सशक्तिकरण की बात नहीं कही गई है दोस्तों। इन हीरोइनों को शायद दोस्तों इसलिए रखा गया है ताकि ये लोग अपने आइटम सॉन्ग से जो भोजपुरी जनता है उसका दिल बहलाते रहे। अब ये दोस्तों हमारी नज़र में बहुत ख़राब चीज़ है, क्योंकि दोस्तों भारत की बेटियां जो है वो भारत का नाम रोशन कर रही हैं कई सारी उपलब्धियां हासिल करके।
पर दोस्तों इस फिल्म में जिस तरह से इन तीन हीरोइनों के किरदार को गढ़ा गया है, हमें ऐसा देखकर बिल्कुल भी नहीं लगता कि किसी को भी इनसे इंस्पायर होने की ज़रूरत है। दोस्तों इन तीन हीरोइनों को जैसे हमने आपको पहले ही बताया, सिर्फ सेक्सी सेक्सी सॉन्ग्स के लिए रखा गया है ताकि लोगों को सेड्यूस किया जा सके बिन मतलब का, और कुछ हीरोइनों का काम नहीं है। अगर आप इन्हें हटा भी देंगे इन फिल्मों से तो भी दोस्तों कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। ये ट्रेलर जितना पहले ख़राब था बाद में भी उतना ख़राब ही रहेगा। दोस्तों हमारी तो यही राय है इस ट्रेलर को देखने के बाद दोस्तों कि अगर आपके पास ज़्यादा पैसा है तो आप ज़रूर इस पिक्चर को हॉल में देखने जा सकते हैं। अगर आपको टाइम पास करना है, सिर्फ कोई ज़्यादा ऐसे कुछ पिक्चर देखना नहीं है, मतलब हॉल के मज़े ही लेने हैं, तो बस आप इस पिक्चर को जाके देख सकते हैं। कोई खास इंटेंशन लेकर मत जाइएगा कि हाँ आज मैं ये पिक्चर देखने जा रहा हूँ तो मुझे जहाँ मैं पैसा लगा रहा हूँ वहाँ मुझे कुछ सीख मिलने वाली है। कोई सीख नहीं मिलने वाली है दोस्तों, उल्टा शायद आपका दिमाग ही, आपका सर ही दर्द करने लगे इस फिल्म को देखने के बाद। दोस्तों हम तो रिकमेंड आपको नहीं करेंगे कि आप इस पिक्चर को देखें। बाकी दोस्तों आपकी क्या राय है इस ट्रेलर को देखने के बाद कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Bhojpuri Now को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।